बॉर्णी वाल अफ यू कैसे है आप सब ठीक है वेरी गॉड और आपने पॉनिक सांड आई पढ़ा रिवाइस किया उसकी वर्ट छोड़े छोटे पोर्ट आई सांड वाले आपने पढ़े परिगुल है ना बहुत सारे आई सांड वाले छोटे छोटे बर्ट होते हर सांड क जिस चीज को हम पढ़ गाँ उसके सारे वाले जिरे दिरे रीड कर सकते हैं वेरी गॉड तो आज हम क्या पढ़ेंगे हम फोनिक सांड आई पढ़ें और हम पढ़ेंगे सरकलता करेक्ट वेड मतलब जो सही शब्द है जो सही वोड। है उसे हमें सरकल करना है तो इधर के प वोगल वाली spellings है और जो भी हम पढ़ेंगे वो आई वोगल से ही related पढ़ेंगे तो सबसे पहले यहां पर क्या बना हुआ है यह बना हुआ है तिन ठीक है अब यहां पर बिन भी लिखा है और तिन भी लिखा है तो पहले तो हमें इसे देख के हम पहचान जाएंगे कि यह ति पहले देख करना है तो टी इन इन ठीक है बी इन बिन जो जहां पर व का मतलब बिन और यहां पर तिन तो यह क्या है हमारा तिन तो हम किस पे सरका करेंगे तो आपको यह करना है कि आपको धीरे-धीरे spellings पढ़नी है जोड़कर है ना तो उससे आपको आगे भी सारी चीज स से रीट करने में आसानी होगी अब यह बना हुआ है 6 आप कांटिंग कर दो ना 1,2,3,4,5 तो यह है 6 ठीक है तो 6 की spelling आपको पता है S-I-X-6 और यहां पर एक लिखी है F-I-X-6 तो आपको जो पता हुआ है उस पे सरकार करना है ठीक है अब यहां पर बना हुआ एक कप और उसमें बिस्किट डिप कर रहे हैं हम जब भी चाइवाय पीते हैं उसके सब बिस्किट तो बोते हैं डिप करके खाऊ तो यह क्या हो रहा है दिप हो रहा है तो हमें यहां क्या करना है खोजना है कौन सा करेक्ट बर्ड है यहां पर लि लिड और आप लेगा है DIP तो इस पर सरकल कर दिया डिप पर राइट अब यह बना हुआ है लिड लिड मतलब तकल जो भी खाना वना बनता है बहुत जो पी होते हैं उन सब के उपर जो धकल लगता उसे बोलते लिड ठेक है तो आप हम यह आपर देखेंगे आप लिखा यह तो हम में सर्कल कर देंगे तो इसे बोलते हैं सर्कल दा करेक्ट वर्रoten किस के करक्ट वर्र? और फॉनिक संड कर्यक्ट थे के लिड़ तो ऐसे पिक्चर से दिन दर जाएंगी और दो नाम लिखे जाहेंगी उसमें से आपको रीड करकर देखना है जो भी इस पिक्चर क तो अब आपको इसको करना है और इसकी प्रैक्टिस करना है ओके बच्छों ठीक है थांकिव